नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा और संवैधानिक सुरक्षा दिए जाने की मांग को लेकर रविवार को भी प्रदर्शन जारी है। लेह में कड़कड़ाती ठंड के बीच हजारों की संख्या में पुरुषों और महिलाओं ने सड़कों पर मार्च निकाला। इससे पहले शनिवार को लद्दाख में बंद का ऐलान किया गया था। लेह एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस ने पूरे लद्दाख में विरोध प्रदर्शन आयोजित किए थे। इनकी मांग है कि लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा मिले और संविधान के छठे शेड्यूल को लागू किया जाए। साथ ही लेह और कारगिल को संसद में अलग-अलग सीटें दी जाएं। केंद्र ने कुछ दिन पहले ही लेह एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस के प्रतिनिधियों से दूसरे राउंड की बातचीत करने का ऐलान किया था। इसके बावजूद इन दोनों संगठनों ने लद्दाख शटडाउन रखा। लद्दाख के लोगों की मांगों पर विचार करने के लिए केंद्र ने पहले ही राज्य मंत्री नित्यानंद राय की अगुवाई में एक हाई पावर्ड कमेटी का गठन किया है। लद्दाख के लोगों का कहना है कि वे कभी न खत्म होने वाले ब्यूरोक्रेटिक रूल के तहत नहीं रह सकते। लोगों ने कहा कि सिर्फ पूर्ण राज्य का दर्जा मिलने के बाद ही उनकी मांग पूरी होगी, तब वे राज्य के लिए खुद प्रतिनिधि चुन सकेंगे। दिसंबर में केंद्र ने लद्दाख में पहली बैठक की थी और लेह और कारगिल की दोनों संस्थानों से अपनी मांगे रखने को कहा था।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।